ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक दिया जलाकर शत्रु से होने वाली पीड़ा, कष्ट, षड्यंत्र से छुटकारा पाकर शत्रु का उसके कर्मोनुसार उच्चाटन करने के एक बहुत ही सरल और आसान लेकिन उतना ही शक्तिशाली शत्रुनाशक उपाय की जानकारी देने जा रही हूँ। इस कलयुग के अत्यंत कठिन काल में हमारे बहुत सारे दर्शक सरल लेकिन महाशक्तिशाली शत्रु विनाशक उपायों की जानकारी के बारे में लगातार पूछते हैं। इसलिए आज मैंने इस बिना यंत्र, मंत्र या प्रार्थना या विशिष्ट पूजा विधि के एक शत्रुनाशक उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह शत्रुनाशक उपाय भैरव भगवान को समर्पित किया जाता है। भैरव भगवान जो भय का विनाश करते हैं, उनको समर्पित किए गए यंत्र, मंत्र और उपाय इस कलयुग के काल में अत्यंत असरदार साबित होते हैं। भैरव भगवान की सात्विक, राजसिक और तामसिक इन तीनों उद्देश्यों के लिए पूजा आराधना की जाती है। अब मैं आपको इस उपाय के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। इस उपाय का उल्लेख प्राचीन भविष्य पुराण में भी मिलता है और इस उपाय का प्रयोग किसी भी दिन किया जा सकता है। साधक को अपने पूजा घर में भैरव भगवान की मूर्ति या फोटो के सामने एक सरसों के तेल का दिया प्रज्वलित करना है और उस दिए के सामने सिर्फ हाथ जोड़कर भैरव भगवान का स्मरण करना है। किसी भी प्रकार का मंत्र या प्रार्थना बोलने की आवश्यकता नहीं है या भैरव भगवान को कुछ भी मांगने की जरूरत नहीं है। वह आपके मन की बात जान लेते हैं। आपको किसी भी शत्रु या शत्रुओं का नाम लेने की आवश्यकता नहीं है। यह उपाय एक से ज़्यादा यानी कि बहुत सारे शत्रुओं पर या गुप्त यानी कि छुपे हुए शत्रुओं पर भी काम करता है।
इस उपाय को जब तक आपको शत्रु पीड़ा से मुक्ति नहीं मिलती है तब तक जारी रखना है। अगर आपके घर में पूजा घर नहीं है तो भी आप अपने घर में भैरव भगवान का फोटो स्थापित करके इस उपाय का प्रयोग कर सकते हो। कृपया एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि इस उपाय को प्रबल इच्छा शक्ति और पूरे आत्मविश्वास के साथ करना है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।